आज आपको बतलाएंगे कि भगवान भोलेनाथ जी के ऊपर शमी पत्र एवं शमी पुष्प चढ़ाने का क्या फल है। आप सभी ने देखा होगा, शमी का जो पत्र होता है वह बहुत ही छोटा होता है। एक पत्ती में भी अनेक सारे छोटे छोटे पत्ते जो हैं वह लगे होते हैं। किसी भी मनुष्य को, इंसान को बहुत ही बड़ी बीमारी का भय हो, डर हो, या किसी को भी बहुत गंभीर बीमारी या रोग से ग्रसित हो, वह अष्टमी के दिन, सोमवार के दिन, शनिवार के दिन, प्रदोष में भगवान शंकर जी को शमी पत्र अवश्य समर्पण करे। जो भी सच्चे मन से भगवान को शमी पत्र चढ़ाता है वह हर एक रोग से मुक्त हो जाता है। आप किसी विद्वान पंडित जी के पास जाते हैं या ज्योतिष आचार्य जी के पास जाते हैं अपनी कुंडली दिखाने के लिए, तो अगर आपको शनि महाराज जी का किसी प्रकार का भी आपके ऊपर कोई दोष हो या उनकी महादशा चल रही हो, आपका कोई काम ना बन रहा हो, तो आप मासिक शिवरात्रि, जो कि हर महीने में त्रयोदशी में मासिक शिवरात्रि आती है, तो आप उस दिन प्रदोष काल, प्रदोष काल जो कि शाम का समय होता है, आप भगवान को शमी पत्र अर्पण करें तो आपके ऊपर शनिदेव जी की अति कृपा होगी। ऐसे ही शमी का पुष्प होता है, वह हल्का नीले रंग का होता है। अगर आपको कहीं से भी शमी पुष्प मिल जाए तो आप या आपके पास कहीं भी कितनी भी दरिद्रता हो, गरीबी हो, आपके पास पैसे का अभाव हो, धन का अभाव हो, तो आप शमी पुष्प जो है भगवान को सोमवार के दिन, अष्टमी के दिन, त्रयोदशी के दिन या मासिक शिवरात्रि के दिन भगवान के ऊपर अर्पण करें तो आपकी दरिद्रता दूर होती है, गरीबी दूर होती है। ऐसे ही बहुत सारे ऐसी औषधियां हैं जो कि भगवान शंकर जी के ऊपर चढ़ाने से भगवान अति प्रसन्न होते हैं। ऐसे ही जीवन में हम जो करते हैं हमें उसी का फल मिलता है। आपने सुना होगा, जैसी करनी वैसी भरनी। एक गांव में एक गरीब किसान था, उसने दो तीन गाय रखी हुई थी, वह उसी का दूध, मक्खन इत्यादि बेचकर अपना गुजारा करता था। वह उसी गांव में प्रतिदिन एक दुकानदार था, उसको प्रतिदिन मक्खन, एक किलो मक्खन जो है दुकान पे बेचने के लिए देता था। तो एक दिन उस दुकानदार के मन में आया कि मैं इसके मक्खन का कभी भी तोल नहीं करता हूं, आज मैं इसके मक्खन का तोल करूंगा कि ये इसका जो वजन है क्या एक किलो है। तो जब वो किसान मक्खन देके उसको चला गया तो उस दुकानदार ने उसके जाने के पश्चात उस मक्खन का तोल किया तो उसका वजन जो है वो 900 ग्राम हुआ। तो उसको बहुत गुस्सा आया कि ये जो है प्रतिदिन 100 ग्राम जो मुझे मक्खन कम देता है। तो उसने उसकी शिकायत जो है पंचायत में, जो उस पंचायत के मुखिया जैसे सरपंच थे, उनसे कर दी। तो सारी पंचायत जो है वह इकट्ठी हुई। तो उन्होंने उस किसान को पूछा कि तुम प्रतिदिन इसके साथ धोखा करते हो, एक किलो मक्खन के बजाय तुम 900 ग्राम जो है इसको मक्खन देते हो। तो किसान गरीब था, उसने सरपंच जी के सामने और पूरी पंचायत के सामने कहा कि सरपंच जी, मेरे पास तोलने के लिए कुछ भी नहीं है, मैं प्रतिदिन इसी दुकानदार से एक किलो गेहूं लेता हूं और तराजू पे एक किलो गेहूं रखता हूं और दूसरी तरफ मक्खन रखता हूं। तो बाकी आप सब जानते हैं, अब इसका निर्णय आप ही करेंगे। तो आप इस बात से जान गए होंगे कि वो दुकानदार ही उसको गेहूं जो है वो प्रतिदिन 900 ग्राम देता था। बेईमानी जो है वो दुकानदार के मन में थी, उस किसान के मन में नहीं थी। तो पंचायत ने, जो सरपंच थे, मुखिया थे, उन्होंने उनको उस गांव से निकाल दिया। तो इस कथा से, इस कहानी से आप क्या सीखें कि आप जैसी करेंगे आपको वैसा ही फल मिलेगा। इसलिए जीवन में कभी की, कभी भी आप किसी के साथ बेईमानी ना करें, धोखा ना करें, ईमानदारी से अपना और सच्ची निष्ठा से कार्य करें तो भगवान आपके ऊपर प्रसन्न होंगे।